दोस्तों ये रेमेडी बहुत खास है और इसका नाम है होर्ण बीम यह आपको पैसे भी दिला सकती है जी हाँ इससे आप पैसे भी कमा सकते हैं चुकि ज्यादत तर जिन लोगों के पास पैसे की कमी होती है उन लोगों के अंदर यह वाले गुंड पाए जाते हैं जैसे हर कम को कल पर टालने के आदत होदी ऊंदब करोंगा परसो करोंगा आज गर्मे बहुत ज्याद थी मेरा मू लोफ था तोड़ा सा आज मुझे मूई देखनी थी या ऐससे करके कुछ भी बाहने करते रहते कि वहर काम बीतापी पर छोड़ते रहतें इनके अंदर जोस और जुनून की बहुत कमी होती है इनके अंदर ना जोस होता है ना जुनून होता है कभी-कभी कोई मूवी देख लेंगे, किसी का लेक्चर सुन लेंगे मोटिवेशनल टोक तो अंदर से बड़े मोटिवेट हो जाएंगे अब मैं आग लगा दूँगा, अब मैं आसमान फाड़ दूँगा, अब मैं दर्ती में छेद कर दूँगा मतलब जो भी है तो बड़े मोटिवेट हो जाते हैं लेकिन फिर वो पांच मिनट बाद, एक गंटे बाद वो उनका मोटिवेशन फुस हो जाता है उनके अंदर जोस और जूनिनगी कमी रहती है और हर काम पो कल पर टालने की आदत होती है बिस्तर पर पढ़े रहना इनको बड़ अच्छा लगता है लैप्टॉप में लगे रहेंगे, बिस्तर में पढ़े रहेंगे मोबाइल में लगे रहेंगे, कोई बुक पढ़ लेंगे तो बस उन्हीं चीजों से खुसो से होते रहते हैं कि हाँ आज मैंने बुक पढ़ी है तो मेरी नोलिज बढ़ गई और बड़ अच्छा होगा, आज का दिन वसूल होगा इनको बिस्तर में पढ़े रहने की बड़ी पुरी आज़त होती है ऐसे लोगों को खास कर पैसे की कमी होती है और सारीरी कमजोरी भी यह फिल करते हैं मतलब ऐसे कावों से तो बचते ही हैं जिसमें इनकी कुछ सारीरी उर्जा लगनी हूँ मतलब सबोज कहीं पैदल चलके जाना लंबा दो किलोमेटर तीन किलोमेटर यह दूप में पर जाना है तो यह बिल्कुल एक दम नहीं मैं नहीं जा पाऊंगा यह मतलब इस तरह की लोग होते हैं तो ऐसे लोगों की लाइफ चेंज हो सकती है अगर आपको होन भीम अगर उनको देंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में नीचे में जवाई का नाम वगएरा जो भी है वो लिख दूँगा और सेम करना है एक गिलास पानी उसका चोथाई भाग मतलब एक गिलास का चोथाई भ बार तीन बार चार बार जैसे भी करके तो महीने में देड़ महीने में इनके आदत एकदम छूट जाएगी और जोस भी आने लगएगा अंदर से जुनून भी रहने लगएगा और काम करने का बड़ा मन करेगा काम को कल पे टालना छोड़ देंगे ओटोमेटिकली विचार बार इंके चेंज हो जाते हैं जो भी काम इनके दिमाग में आते हैं निको लगता है अभी पूरा कर लेता हूं तो एक तम टॉटल ही लाइफ चेंज कर देती है ऐसे लोगों इसको जरूर ले दोस्तो अगर कोई प्रोब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या मेरी व